हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो बनाने के बारे में। जैसे कि ये फ़ोटो आप देख रहे होंगे, ये PAN कार्ड में एक फ़ोटो है या फिर आपके पास कोई blur फोटो है, उससे आप पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो कैसे बनाएंगे वो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए मेरे पास में एक आ, मतलब फ़ोटो है, ये PAN कार्ड का, उसको मैं ट्रिम कर रहा हूँ, मतलब कि उसको क्रॉप करके निकाल रहा हूँ। उससे पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो मैं कैसे बनाता हूँ वो आपको दिखाता हूँ। ये देखिए कितना ख़राब फ़ोटो आप देख रहे होंगे, कितना फटा हुआ है, कुछ आँख वाँख कुछ नहीं दिख रहा। फिर भी मैं इससे आपको वीडियो कैसे, मतलब फ़ोटो कैसे बनाना है वो आ, इस वीडियो के माध्यम से बताता हूँ। तो इसको पहले सेव कर लेते हैं, क्रॉप कैसे भी कर लीजिए कहीं से भी। मैं डायरेक्ट जो विंडोज़ टेन में सॉफ्टवेयर रहता है डायरेक्ट फ़ोटो को क्रॉप करने का, उससे मैं कर लिया। ये देखिए फटा हुआ है। इसको क्या करेंगे, एक एआई के माध्यम से हम लोग ऑनलाइन इसको अनब्लर कर लेते हैं। लिखेंगे गूगल में अनब्लर, तो इसमें क्या है कि इसमें देखिए अनब्लर लिख रहे हैं तो इसमें आएगा एक वेबसाइट है फोटोर, unblur image फोटोर लिखा हुआ है, देखिए है ना। तो इसको हम लोग खोलेंगे, ये खुल जाएगा डायरेक्ट अनब्लर करने वाला। इसमें बहुत सारा और भी ऑप्शन है, लेकिन आपको ये मिल जाएगा इसमें। तो इसमें देखिए unblur image में नाउ लिखा हुआ, unblur image नाउ, तो इसमें हम लोग क्लिक करेंगे unblur image नाउ में। जैसे ही क्लिक करेंगे वैसे ही यहाँ पे अपलोड करने का ऑप्शन दिखेगा, वो फोटो को अपलोड कर लेते हैं। तो देखिए इसको खोलते हैं और खोलने के बाद इसमें हम लोग अपलोड करेंगे वो जो हम लोग क्रॉप करके रखे हुए फ़ोटो, उसको हम लोग अपलोड करेंगे, ठीक है। उसको हम लोग अपलोड कर लेते हैं यहाँ पे। और उसमें देखिएगा वो ये एक्चुअली मैं एआई के माध्यम से ऑटोमेटिक वो अनब्लर कर देता है फ़ोटोज़ को। ये फ्री नहीं है, लेकिन मैं उसको कैसे यूज़ करना वो मैं बता देता हूँ आपको, समझ में आ जाएगा किस प्रकार से करना है। तो इसमें मैं लोडिंग होने में थोड़ा देर लग रहा है क्योंकि मैं इसको स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा लेट होता है इसमें प्रोसेस करने में। ऐसे आप करेंगे आपका नेट स्पीड ठीक रहेगा तो ठीक चलेगा, ठीक है। तो ये खुल गया है, इसमें देखिए प्रोसेस हो रहा है। इसमें प्रोसेस होने के बाद ये देखिए कितना अच्छा हो जाएगा फ़ोटो, ठीक है। तो ये देखिए ये प्रोसेस कर रहा है और इसमें देखिए फ़ोटो देखिए पूरा क्लियर हो गया, जितना क्लियर था नहीं, मतलब ब्लर था पूरा, तो इसमें पूरा अनब्लर हो गया है, बहुत ही अच्छा दिख रहा है ये, ठीक है। तो ये देखिए ये इसको ना क्या करेंगे, डाउनलोड करेंगे तो इसमें पैसा मांगता है, ठीक है, ये पेड है। तो हम लोग क्या करेंगे, इसका फ़ोटो ही निकालना है तो इसको हम लोग क्रॉप कर लेते हैं। क्रॉप करने के लिए स्नैपिंग टूल यूज़ करेंगे। विंडोज़ टेन में स्नैपिंग टूल एक होता है, उसको खोलते हैं सर्च करके स्नैपिंग टूल। स्नैपिंग टूल खोलने के बाद इसमें यहाँ पर देखिए ये जाएंगे, इसमें न्यू लेंगे और इसको क्रॉप करेंगे। जब क्रॉप करते हैं, देखिए क्रॉप कर लेते हैं। क्रॉप करने के बाद इसको सेव करना पड़ता है, तो क्रॉप करने के बाद हम लोग सेव कर लेते हैं, ठीक। तो सेव कर लेते हैं इसको क्रॉप करके, क्योंकि डाउनलोड करेंगे तो आपसे पैसा लेगा, तो पैसा देना हमारे बस की बात नहीं है, फ्री में चाहिए आपको सब कुछ। तो इसको हम लोग सेव कर लेते हैं।
कर लिया सेव। अब इसको काट देते हैं हम लोग, इसको मिनिमाइज़ कर देते हैं या फिर कट कर देंगे क्योंकि इसका अब काम हो चुका है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इसको खोलते हैं और दोनों फ़ोटोज़ को मैं दिखाता हूँ कितना ब्लर है कितना अनब्लर है, दोनों दिख जाएगा इसमें। ये देखिए, ये जो दिख रहा है ये कितना कैसा दिख रहा है आप समझ जाएंगे देख के। देखिए ये कैसा दिख रहा है और मेरे पास जो फोटो है वो कैसा दिख रहा है। देखिए वो पुराना वाला फ़ोटो कैसा था, नया कैसा था। तो इसमें हम लोग फ़ोटोशॉप ओपन करते हैं और फ़ोटोशॉप में ओपन करने के बाद वो फ़ोटो को ले लेंगे जो ब्लर अनब्लर हो चुका था, अच्छा हो चुका था, उसको ले लेते हैं। वो वो स्क्वायर में है तो हम लोग उसको क्या करेंगे कि आ, थोड़ा सा उसको ये कर लेते हैं, मतलब कि साइज़ में ले आते हैं, पासपोर्ट साइज़ में। पासपोर्ट साइज़ होता है 3.5 और 4.5 सेंटीमीटर्स का, तो वो पेज ले लेते हैं। मैंने पहले सेट कर रखा हुआ तो उसको मैं ले लिया, आपको लेना है तो कस्टम में जाके आप सेट कर सकते हैं। इसको मूव कर लेते हैं इस पेज के ऊपर में और इस पेज के ऊपर में साइज़ बना लेते हैं इसका, ठीक है। तो वो कर लेते हैं, देखिए है ना, इसको मैं थोड़ा सा घसका ले रहा हूँ और घसकाने के बाद मतलब फिट कर लेता हूँ इसके अंदर, ठीक है। देखिए ये थोड़ा सा फैल जाएगा और आपको अगर थोड़ा थोड़ा बड़ा इसमें कुछ एडिटिंग करना तो कर सकते हैं, लेकिन मुझे सिर्फ बताना है इसलिए मैं आपको इस तरह से करके जल्दी जल्दी बता दे रहा हूँ। आप लोगों को किस तरह से करना हो आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। इसको अप्लाई कर देंगे और इसको क्रॉप कर लेंगे, क्योंकि फिर इसको मूव करेंगे तो ये पूरा मूव हो जाएगा जितना बड़ा हो। तो इसको क्रॉप कर लेंगे, इसी साइज़ का क्रॉप होगा ये, ठीक है। इसको एंटर करते हैं, क्रॉप हो गया। अब न्यू पेज लेंगे और ए फोर साइज़ पेपर में प्रिंट करना है तो उसको मैं ए फोर साइज़ में सेट करता हूँ। इंटरनेशनल पेपर में जाएंगे और इसको ए फोर में सेट करते हैं और सेट करने के बाद यहाँ पे इसको मूव कर लेंगे, वो साइज़ में ही रहेगा जो 3.5 और 4.5 सेंटीमीटर्स में वो साइज़ में रहता है, तो वो मूव करके मैं इसमें लगा लेता हूँ और इसके साइड में स्ट्रोक दे देता हूँ। तो ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाएंगे, राइट क्लिक करके लेयर ऑप्शन में जाने के बाद लेयर साइड में, और इसमें देखिए मैं स्ट्रोक में क्लिक करके स्ट्रोक क्लिक करने के बाद थोड़ा सा इसको थ्री में है फाइव कर दे, थोड़ा मोटा हो जाता है स्ट्रोक, उसको कर लेंगे। और अल्ट दबा के इसको कॉपी कर करके पाँच कॉपी कर लेते हैं इसको, क्योंकि पाँच कॉपी इसमें सेट हो जाता है। छः कॉपी करने के चक्कर में रहेंगे तो नहीं होगा, कितना भी सटा लें, उसके लिए छोटा करना पड़ता है आपको। तो इसको मैं देख लेता हूँ, देखिए ये घसकाते हैं इसको फिर से अल्ट दबा के, अल्ट दबा के घसका के फिर इसको कॉपी कर लेते हैं। अब देखिए कितना अच्छा हो गया ये, अब क्लियर है, क्लियर फ़ोटो निकल जाएगा। अगर आपको किस कभी भी ऐसा blur फोटो मिलता है या कहीं से भी इसको कॉपी करके ठीक करना है, या फिर कोई बूढ़ा आदमी है जो कि बहुत पुराना फ़ोटो उसके पास में है उसको अच्छा कर देना है, तो unblur tool यूज़ करके आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो फ़िलहाल इस वीडियो में आपको समझ में आ ही गया होगा किस प्रकार से करना है, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, अगले वीडियो में नया नया कुछ चीज़ मैं आपको बताऊंगा, तो उसको देखते रहिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और मेरे चैनल पर और भी वीडियोस है वो भी जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।